हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज मैं cauliflower चिल्ली बनाऊंगा जो कि पूरी अच्छी तरीके से खस्ती और मुरमुरी बनेगी। और ये खस्ती मुरमुरी चिल्ली सुबह के नाश्ता में मिल जाए तो बात ही कुछ अलग है ना दोस्तों। तो देर मत कीजिए, आज से बनाना शुरू कीजिए ये गोभी चिल्ली। तो बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज, Hindi Cooking Bihar में आपका स्वागत है। तो दोस्तों मैंने गोभी चिल्ली को बनाने के लिए मैंने एक बड़े से गोभी ले लिया है, लेकिन इतना सारा मैं नहीं बनाऊंगा। मैं 150 ग्राम के लगभग मैंने गोभी को छोटे-छोटे पीसेस के आकार में मैंने तोड़ लिया है। आपको भी ऐसा ही करना है और गोभी चिल्ली एकदम मीडियम साइज पीसेज रखना है। अब इसको क्या करना है, अच्छे से इसको बॉयल कर लेना है। तो इसको लगभग मीडियम बॉयल करना है, ये नहीं कि पूरी गला देना है। तो मीडियम मैंने इसको बॉयल करने के लिए दे दिया है। तो फाइनली दोस्तों ये अच्छे से बॉयल भी हो गया है। अब इसमें पूरी अच्छी तरीके से सारे मसालों को मैं ऐड करूँगा। तो ये है मैदा और ये है जास्ती माव, जिसे हम चावल का आटा भी कहते हैं, और ये है कॉर्नफ्लावर। तो सारे को मैं दो-दो चम्मच करके इसमें ऐड करूँगा। तो दो चम्मच सबसे पहले मैं मैदा को ऐड करूँगा। उसके बाद ये जास्ती माव दो चम्मच मैंने डाला है, जिसको चावल का आटा भी हम लोग कहते हैं। अब मैं दो चम्मच इसमें कॉर्नफ्लावर डालूंगा, जिसको अरारोट कहते हैं। ये है रेड कलर, जिसको मैंने यूज किया है। आप चाहे तो इसको नहीं भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें मसाला मिक्स करने के लिए इसमें आधी छोटी चम्मच मैंने नमक डाला है और आधी छोटी चम्मच ग्राइंडर पाउडर है, धनिया पाउडर, और यह है आधी छोटी चम्मच चिकन पाउडर, और यह आधी छोटी चम्मच है लाल मिर्च पाउडर, और यह आधी छोटी चम्मच है चाट मसाला, और ये थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। अब मैं सारे को अच्छे से मिक्स करूंगा। थोड़ा सा पहले मैं पानी डालूंगा, धीरे धीरे कर कर पानी डालना है, नहीं तो गीला हो जाएगा। पानी डाल देने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना है और इसमें एक मसाला और ऐड करना है, जिससे बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है। यह है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च का पेस्ट है। इसको थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं ऐड करना है, इससे टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा चेंज आता है। तो इसको अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है। अब क्या करेंगे, ऑयल को गर्म होने के लिए दे देंगे। ये ऑयल कौन सा है, रिफाइंड ऑयल है। चाहे तो आप कोई भी ऑयल, डालडा ऑयल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं रिफाइंड ऑयल को यूज करूंगा। और इसको अच्छे से धुआं आने तक वेट करना है। और ये रिफाइंड ऑयल मेरे अच्छे से गर्म हो गए हैं। अब मैं इसमें बारी बारी से cauliflower चिल्ली को डालूंगा और कुछ ही समय के बाद देखेंगे तो ये cauliflower चिल्ली फूल फूल कर थोड़ा सा बड़े हो जाएंगे और तेल के ऊपर तैरने लगेंगे। तो देखते हैं cauliflower चिल्ली को मैं अच्छे से तल देता हूं और तलने में लगभग इसको लगभग पाँच मिनट तो लग ही जाते हैं। अब मीडियम फ्लेम पर इसको पकाएंगे, जिससे अच्छे से पक जाए और अंदर तक पके। और नहीं तो अगर जो फ्लेम को हाई करते हैं तो ऊपर ऊपर जल जाएगा, तो खाने में भी ठीक नहीं लगेगा। तो फाइनली दोस्तों मीडियम फ्लेम पर इसको पका रहे हैं। ये देखिए अभी ये लगभग पकने वाला है और कुछ ही समय में ये पक भी जाएगा।
तो तब तक पकता है तब तक चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को प्रेस कीजिए। और ये है कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता को डाल देने से भी बहुत ही ज़्यादा टेस्ट आता है भाई। हाँ, कढ़ी पत्ता अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है, और है तो डाल दीजिए, और नहीं है तो कोई बात नहीं है। तो फाइनली दोस्तों ये अच्छे से पक गया है, ये देखिए। तो फाइनली अब इसको निकाल लूँगा और ये गोल्डन ब्राउन भी हो गया है और देखने में भी अच्छा लग रहा है। और खास खास्ता तो कहना है, कुरकुरे तो कहना मत, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट रहेगा। तो फाइनली दोस्तों इसको अच्छे से बाहर की ओर निकाल दिए हैं। अब इसको एक प्लेट में मैं निकालूंगा और इसको सजाने का कोशिश करूंगा। अब मैं इसमें सबसे पहले ऑनियन को अच्छे से सजाऊंगा और इसके साथ ऑनियन रहेगा और नींबू रहेगा तो खाने में टेस्ट ही गजब का आता है। तो सबसे पहले मैं ऑनियन को अच्छे से सजा लेता हूँ। और ये सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में खाया जाता है और बिहार के लोग पता नहीं पसंद करते हैं कि नहीं करते हैं, लेकिन खाइएगा तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगेगा। तो कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए बस यहीं तक। Thank you.